ट्रिकः मां और सास के झगड़े को क्या सुलझा पाई नेहा? मम्मा आपको एक खुशखबरी देनी थी। हाँ बेटा, बताना क्या खुशखबरी है? कहीं तू मुझे नानी तो नहीं बनाने वाली? सरला देवी ने उत्सुकता से पूछा। जी मम्मा, यही बात है, कहते हुए नेहा खुद में शर्मा गई। आज सुबह ही नेहा को ये बात कंफर्म हुई थी कि वह माँ बनने वाली है। एक बार जाकर हॉस्पिटल में भी चेकअप करा लिया था। अपने पति अभिनव के बाद खुशी का ये समाचार सबसे पहले उसने अपनी माँ को ही सुनाया था। माँ ये समाचार सुनकर खुशी से उछल पड़ी थी। मेरी बच्ची, तू बिल्कुल अपने जैसी प्यारी सी बेटी की माँ बनेगी। तेरी बेटी अपनी नानी जैसी इंटेलिजेंट भी होगी और तेरे जैसी खूबसूरत भी। उद्धरण चिन्ह। मम्मा आप भी ना कमाल करते हो, आपने पहले से कैसे बता दिया कि मुझे बेटी ही होगी? क्योंकि बेटा ऐसा मेरा दिल कह रहा है और मैं ऐसा ही चाहती हूँ। मेरी बच्ची देखना तुझे बेटी ही होगी। मैं अभी तेरे पापा को ये समाचार देकर आती हूँ। उद्धरण चिन्ह। नेहा ने मुस्कुराते हुए फोन काटा और अपनी सास को फोन लगाया। मम्मी जी आप दादी बनने वाली हो क्या? बहू तू सच कह रही है? मेरा पोता आने वाला है। तूने तो मेरा दिल खुश कर दिया। सच कब से इस दिन की राह देख रही थी। खुश रह बेटा, सास उसे आशीर्वाद देने लगी। नेहा ने हंसकर कहा, मम्मी जी ऐसा आप कैसे कह सकती हो कि पोता ही होगा, पोती भी तो हो सकती है न। उद्धरण चिन्ह। न ना बेटा, मुझे पोता ही चाहिए और देखना ऐसा ही होगा। पर बहू सुन, तू अपनी पूरी केयर कर, इन दिनों ज्यादा वजन मत उठाना और वह लीला आ रही है ना काम करने। हाँ मम्मी जी आप चिंता न करो, वह रेगुलर काम पर आ रही है। आजकल छुट्टियां लेनी भी कम कर दी है। उसे छुट्टी बिल्कुल भी मत देना बेटा, ऐसे समय में तेरा आराम करना बहुत जरूरी है। खासकर शुरू के और अंत के तीन महीने बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। हाँ मम्मी जी मैं जानती हूँ, आप निश्चिंत रहिए, मैं अपना पूरा ख्याल रखूंगी, कहकर नेहा ने फोन काट दिया। प्रेगनेंसी के इन शुरुआती महीनों में नेहा का जी बहुत मिचलाता था। ऐसे में अभिनव उसकी बहुत केयर कर रहा था। कामवाली भी अपनी बीवी जी को हर तरह से आराम देने का प्रयास करती। सब कुछ अच्छे से चल रहा था। नेहा का पांचवा महीना चढ़ चुका था। उस दिन सुबह सुबह उठकर वह बालकनी में आई तो देखा माँ गाड़ी से उतर रही हैं। उनके हाथ में एक बड़ा सा बैग और नीचे सूटकेस भी रखा हुआ था। यानी माँ उसके पास रहने आई थी। खुशी से चिल्लाती हुई नेहा नीचे भागी। पीछे पीछे अभिनव भी पहुंच गया। माँ के हाथ से सूटकेस लेकर सीढ़ियां चढ़ते हुए उसने पूछा, मम्मी जी आपके क्लासेज का क्या होगा? आप यहाँ आ गए तो फिर बच्चों के क्लासेज कैसे कंटिन्यू करोगे? अरे बेटा, आजकल क्लासेज ऑनलाइन हो रहे हैं न, तभी मैंने सोचा कि ऐसे समय में मुझे अपनी बिटिया के पास होना चाहिए। ये तो आपने बहुत अच्छा किया मम्मी जी। नेहा का मन भी लगेगा और उसकी केयर भी हो जाएगी। हाँ बेटा, यही सोच कर मैं आ गई, पर मम्मा पापा आपके बिना सब संभाल लेंगे। नेहा ने शंका जाहिर की। बेटे, तेरे पापा को संभालने के लिए बहू आ चुकी है, अब तो उनके सारे काम वही करती है। मैं तो वैसे भी आराम ही कर रही होती हूँ। ग्रेट मम्मा, आपने बहुत प्यारा सरप्राइज दे दिया। नेहा आज बहुत खुश थी। कितने समय बाद आज उसे माँ के हाथों का खाना मिलेगा। नेहा की माँ को आए दस दिन से ज़्यादा समय बीत चुका था। माँ उसे अपने हिसाब से प्रेगनेंसी में जरूरी चीजें खिलाती, उसे ताकीद करती कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं। अपनी प्रेगनेंसी के किस्से सुनाती। सब मिलाकर नेहा का समय काफ़ी अच्छा गुजर रहा था। उसकी माँ काफ़ी पढ़ी लिखी थी। वो कॉलेज में लेक्चरर थी और उसी हिसाब से थोड़ी कड़क भी थी, जबकि नेहा का स्वभाव उनसे अलग था। पर माँ बेटी के बीच का रिश्ता बहुत प्यारा था और फिलहाल नेहा माँ के सामीप्य और प्यार दुलार का भरपूर आनंद ले रही थी। समय इसी तरह हंसी खुशी में बीत रहा था कि एक दिन अभिनव की माँ का फोन आया, बेटा मैं बहू के पास आ रही हूँ, बड़ा मन कर रहा है अपने पोते को देखने का। पर मॉम आपका पोता अभी आया कहाँ है? अभिनव ने टोका। अरे पागल, आया नहीं पर आने वाला तो है। गर्भ में बैठे अपने पोते की सेवा नहीं करूंगी तो भला कैसी दादी कहलाऊंगी। चल फोन रख, मैंने पैकिंग भी करनी है। पर मॉम आपका सत्संग और वह सेमिनार जहां आप रोज जाती हो, फिर आपका टिफिन सर्विस वाला बिजनेस भी तो है, उसे छोड़कर यहाँ कैसे रह पाओगे? अरे बेटे, उसके लिए मैंने दो लोग रखे हुए हैं, माधुरी और निलय। दोनों अच्छी तरह बिजनेस संभाल रहे हैं। वैसे भी यह समय लौटकर नहीं आने वाला। सेमिनार बाद में भी अटेंड कर सकती हूँ। ओके मॉम, फिर आप आ जाओ। वैसे यहाँ नेहा की मम्मी भी आई हुई हैं, आपको उनकी कंपनी भी मिल जाएगी। वह कब आई? वहीं करीब पंद्रह दिन पहले। चल ठीक है, मैं फ़ोन रखती हूँ। दो दिन बाद ही अभिनव की माँ भी पहुँच गईं। ऊपर से तो नेहा की माँ ने उनका दिल खोलकर स्वागत किया और अभिनव की माँ ने भी उन्हें गले लगाते हुए कहा कि हाय कितना अच्छा हुआ, साथ रहने का मौका मिलेगा। पर अंदर ही अंदर दोनों के मन में एक दूसरे को लेकर प्रतियोगिता की भावना थी। जल्दी ही यह बात सामने भी आने लगी। नेहा की माँ सुबह पाँच बजे उठ जाती थी और नेहा को सैर के लिए ले जाती थीं। उनकी देखा देखी अभिनव की मां पाँच बजे से भी पहले उठ गईं और नेहा को योगासन सिखाने लगीं। उन्होंने टहलने के बजाय नेहा को प्रेगनेंसी के समय काम आने वाले कुछ आसन करने का दबाव डालना शुरू किया। इधर नेहा की मां उसे अपने साथ वॉक पर ले जाना चाहती थी। नेहा असमंजस में थी कि किसकी सुने और किसकी नहीं। इस बात पर नेहा की मां उखड़ गईं, बहन जी यह मेरी बेटी है और मैं इस वक्त इसे वॉक पर ले जाऊंगी, आप कोई और समय देख लो। पर बहन जी आप समझ नहीं रही, व्यायाम का यही समय होता है। मैंने अपनी प्रेगनेंसी में सास के कहने पर योगा किया था तो देखो कैसा हेल्दी बेटा पैदा हुआ। अभिनव की मां ने अपनी बात रखी। अभिनव ने तुरंत समाधान निकाला और अपनी मां को समझाता हुआ बोला, मॉम नेहा सुबह व्यायाम कर लेगी और शाम में योगा करेगी। वैसे भी योगा शाम में ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि उस समय एनर्जी भी मैक्सिमम होती है। अब तो रोज ही किसी न किसी बात पर ऐसा ही कुछ नज़ारा देखने को मिलने लगा। जो काम नेहा की माँ करने को कहती, अभिनव की माँ कुछ अलग राग अलापने लगती। वैसे दोनों ही नेहा के हित की बात करती, मगर कहीं ना कहीं उनका मकसद दूसरे को नीचा दिखाना और खुद को ऊपर रखना भी होता था। अभिनव और नेहा कुछ दिनों तक तो ये सोचते रहे कि धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा, मगर जल्द ही उनकी समझ में आने लगा कि यहाँ कंपटीशन चल रहा है। दोनों अपनी अपनी चलाने की कोशिश में लगी रहती हैं। उस दिन भी सुबह उठते ही नेहा की मां ने बेटी का माथा सहलाते हुए उसे जूस का गिलास पकड़ाया और बोली, ले बेटा गाजर और चुकंदर का जूस पी ले, ऐसे समय में ये जूस बहुत फायदेमंद होता है। उद्धरण चिन्ह। तब तक अभिनव की मां भी पहुंच गई। अरे बेटा, जूस वूस पीने से कुछ नहीं होगा, तुझे सुबह सुबह अनार और सेब जैसे फल कच्चे खाने चाहिए, इससे शरीर को फाइबर भी मिलेगा और शक्ति भी। यही नहीं, अनार खून की कमी भी पूरी कर देगा। नेहा हक्की बकी दोनों को देखती रही, फिर दोनों की चीजें लेती हुई बोली, मम्मी जी ये दोनों चीजें मुझे पसंद हैं, मैं जूस भी पी लूंगी और फल भी खा लूंगी, आप दोनों बाहर टहल कर आइए, आज मुझे आराम करना है। उद्धरण चिन्ह। उन्हें बाहर भेजकर नेहा ने लंबी सांस ली और अभिनव को आवाज लगाई। अभिनव बगल के कमरे से निकलता हुआ बोला, यार नेहा अब तो दोनों सुबह से ही तुझे घेरे रहने का कोई मौका नहीं छोड़ती, इधर रात में भी बारह से पहले जाती नहीं है। हमारे पास अपना पर्सनल टाइम तो बचा ही नहीं। हाँ अभिनव, मैं भी यही सोच रही हूँ। ये दोनों छोटी छोटी बातों पर खींचातानी में लगी रहती हैं। मेरी मम्मी को लगता है कि वो लेक्चरर है सो उन्हें ज़्यादा नॉलेज है, तो वहीं तुम्हारी मम्मी को इस बात का गुमान है कि उन्होंने अपने दम पर तुम्हें पाला पोसा है, सो हमारे लिए भी वह अपनी सलाह ही ऊपर रखती हैं। यार मैं तो तुमसे चार पल प्यार की बातें करने को भी तरस जाता हूँ। समझ नहीं आ रहा कि खुद को ऊपर दिखाने के इनके शीतयुद्ध में हम अपना सुकून कब तक खोते रहेंगे। तभी दोनों माएँ टहल कर लौट आईं। रोज की तरह दोनों ने ही वाक्युद्ध शुरू करते हुए कहा, सरला जी आप नेहा को मिठाइयाँ ज़्यादा मत खिलाया करो, यह मेरी बच्ची की सेहत के लिए सही नहीं। पर नैना जी मैं इसे गोंद और मेवों की मिठाइयाँ खिलाती हूँ जो मैंने अपने हाथों से बनाई हैं। आप नहीं जानती, मेरी सास भी प्रेगनेंसी के समय मुझे यही सब खिलाती थीं, तभी तो देखो अभिनव के पैदा होने में मुझे ज़रा सी भी तकलीफ नहीं हुई थी। अभिनव चार किलोग्राम का पैदा हुआ था, देखने में इतना हट्टा कट्टा था और ऐसे मुस्कुराता रहता था कि नस भी बेवजह इसे गोद में उठाकर घूमती रहती थी। अभिनव ने कनखी से नेहा की तरफ देखा और दोनों मुस्कुरा उठे। नेहा की माँ कहाँ हार मानने वाली थी, तुरंत बोली, अजी हमारी सास ने तो तरह तरह के आयुर्वेदिक काढ़े और फलों के सूप पिलाए थे, तभी तो देखो नेहा बचपन से अब तक कभी बीमार नहीं पड़ी और कितना खिला हुआ रंग है इसका। मेरी जेठानी का बेटा बचपन में कभी खांसी तो कभी बुखार में पड़ा रहता था, पर नेहा मस्त खेलती कूदती बड़ी हो गई। अभिनव की माँ भी तुरंत बोल उठी, अरे बहन जी ऐसा भी कौन सा काढ़ा पिला दिया कि गर्भ के समय पीकर लड़की अब तक तंदुरुस्त रह जाए। ऐसा थोड़े ही होता है। आप भी जाने किस भ्रम में जीती हो। मैं भ्रम में नहीं जीती बहन जी, हर बात का प्रैक्टिकल अनुभव करके ही बताती हूँ। मेरे मोहल्ले में तो मेरी इतनी चलती है कि किसी की भी बहू प्रेग्नेंट हो तो उनकी सास पहले मुझसे सलाह लेने आती है कि बहू के खाने पीने का ख्याल कैसे रखा जाए। भ्रम में तो आप जीती हो। देखते देखते दोनों के बीच रोज की तरह घमासान छिड़ गया था। नेहा और अभिनव फिर से इस झगड़े को शांत कराने में जुट गए। अब तो ऐसा रोज की बात हो गई थी। कई बार तो दोनों इस बात पर झगड़ पड़ते कि आने वाला बच्चा लड़का होगा या लड़की। नेहा और अभिनव को पूरे दिन इन दोनों माओं के पीछे रहना पड़ता, एक दूसरे के साथ वक्त बिताने और प्यार जताने का अवसर ही नहीं मिलता। एक दिन आजिज आकर अभिनव ने कहा, यार नेहा, अब हमें अपनी इस बड़ी वाली समस्या का कोई हल निकालना ही पड़ेगा। क्यों न हम एक ट्रिक आजमाएं। मैं बताती हूँ क्या करना है। कहते हुए नेहा ने अभिनव के कानों में कुछ कहा और दोनों मुस्कुरा उठे। अगले दिन सुबह सुबह नेहा के पापा का कॉल आया। वो अपनी पत्नी से बात करना चाहते थे। नेहा की माँ ने फोन उठाया, हाँ जी कैसे हो आप? बस आपकी बहुत याद आ रही है बेगम साहिबा। ऐसी भी क्या याद आने लगी, अभी तो आई हूँ। उद्धरण चिन्ह। मैडम जी आप अभी नहीं, दो महीने पहले गई थीं और जानती हो पिछले संडे से मेरी तबीयत बहुत खराब है। पिताजी ने कहा। हाय ऐसा क्या हो गया और बताया भी नहीं? घबराते हुए नेहा की माँ ने पूछा। बस बीपी हाई हुआ और मुझे चक्कर आ गया, मैं बाथरूम में गिर पड़ा, दाहिने पैर के घुटने बोल गए हैं, चल नहीं पा रहा हूँ। अब तू ही बता, बहू से हर काम तो नहीं करवा सकता न। बेटे ने स्टिक ला कर दी है पर दिल करता है तेरे कंधों का सहारा मिल जाता तो बहुत सुकून मिलता। अरे इतना सब हो गया और आप मुझे अब बता रहे हो, पहले फोन कर दिया होता तो मैं पहले ही आ जाती। कोई नहीं गुल्लू अब आ जा, मैंने अभिनव से कह दिया है तेरा टिकट बुक कराने को, बस तू आ जा। आती हूँ जी, आप चिंता न करो, मुझे बस नेहा की चिंता थी सो यहाँ रुकी हुई थी। माँ ने नेहा की तरफ देखते हुए कहा। नेहा की सास तो है न वहाँ, कुछ दिन वह देख लेंगी, आप हमें देख लो, कहकर पिताजी शरारत से मुस्कुराए। नेहा की माँ हंस पड़ी, तुम भी ना कभी नहीं बदलोगे, चलो मैं आती हूँ। अभिनव ने टिकट बुक करा रखी थी। अगले ही दिन नेहा की माँ नेहा को हजारों हिदायतें देकर अपने घर चली गई। नेहा और अभिनव ने राहत की सांस ली। नेहा की माँ के जाने के बाद घर में शांति छा गई। अब सास जितना जरूरी होता उतना ही हस्तक्षेप करती। नेहा और अभिनव को भी एक दूसरे के लिए समय मिलने लगा। इसी तरह एक डेढ़ महीना गुजर गया। नेहा को आठवां महीना लग चुका था। वह अब काम करने की हालत में नहीं थी। नौकरानी घर का सारा काम करती और सास नेहा का ख्याल रखती। सब अच्छे से चल रहा था कि एक दिन फिर नेहा की माँ का कॉल आया, बेटी अब तेरे पापा ठीक हैं, मैं कल परसों में पहुंच जाऊंगी तेरे पास। पर माँ अब कोई जरूरी नहीं कि आप परेशान हो कर आओ। जरूरत कैसे नहीं बेटा, तेरी पहली प्रेगनेंसी है, मुझको तो पास में होना ही चाहिए। मेरे भी भला कौन से कई दर्जन बच्चे हैं, ले दे कर एक तू है और तेरा भाई है, तेरी देखभाल मैं नहीं करनी है, तेरी सास से तो कुछ होने वाला नहीं।
चल रख फोन, मैं तैयारी कर लूं। फोन रखते हुए नेहा घबराए स्वर में बोली, अभिनव अब क्या करें, फिर वही महाभारत शुरू हो जाएगी। क्या हुआ ये तो बताओ, अभिनव ने पूछा। मम्मा लौटकर आ रही हैं, पापा भी चोट का बहाना आखिर कब तक बनाते। हमारी यह ट्रिक एक महीने में ही बेकार हो गई, उदास स्वर में नेहा ने कहा। बेकार कुछ नहीं हुआ, अब वही ट्रिक हमें मेरी मम्मी पर चलाना होगा। तुम रुको, मैं कुछ सोचता हूँ। अगले दिन सुबह सुबह अभिनव अपनी माँ के पास पहुँचा। मॉम, आपको याद है न पिछले साल आप शिमला में होने वाले टॉप बिजनेस वुमेन समिट में भाग लेने जाने वाली थीं। आप वहां होने वाले वर्कशॉप और सेमिनार का हिस्सा बनना चाहती थीं, मगर ऐन वक्त पर लतिका आंटी की तबीयत खराब हो गई और आप दोनों जा नहीं सके। हाँ बेटे, तेरी लतिका आंटी की तबीयत खराब हो गई और उसके बिना मैं अकेली जाना नहीं चाहती थी, तभी तो हमारा वह प्लान कैंसिल हो गया था। उद्धरण चिन्ह। वही तो मॉम, मगर अब आपके लिए खुशखबरी है कि इस बार लतिका आंटी फुल फॉर्म में है। वह रिजर्वेशन कराने जा रही हैं। आप बताओ आपका क्या प्लान है? अरे नहीं बेटा, इस बार मैं नहीं जा सकूंगी। मेरा पोता जो आने वाला है, अगले साल का प्लान बना लेंगे। बट मॉम, फिर शायद आपकी यह ख्वाहिश कभी पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि अगले साल लतिका आंटी हैदराबाद में होंगी अपने बेटे बहू के पास। आपके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और आप पोते की चिंता क्यों करती हो? जब तक आप शिमला में हो तब तक नेहा की मॉम उसकी देखभाल कर लेंगी। वो बस दो तीन दिन में आने वाली हैं। उद्धरण चिन्ह। मगर बेटा, कोई अगर मगर नहीं मॉम, आप ज़्यादा सोचो नहीं, बस अब तैयारी करो। दोबारा यह मौका नहीं मिलने वाला, क्योंकि आप अकेले फिर जा नहीं पाओगे। चल ठीक है बेटा, बोल दे लतिका को कि मेरा भी रिजर्वेशन करा ले, कहकर अभिनव की मॉम पैकिंग में लग गई। नेहा और अभिनव ने एक बार फिर चैन की सांस ली। नेहा को इस बात का सुकून था कि अब जब तक अभिनव की मॉम लौटकर आएंगी तब तक उसका बेबी इस दुनिया में आ चुका होगा और उसे फिर से दोनों माओं के बीच पिसना नहीं पड़ेगा। कैसी दूरी, क्या शीला की बेचैनी रवि समझ पाया। आधी रात का गहरा सन्नाटा, दूर कहीं थोड़ी थोड़ी देर में कुत्तों के भूकने की आवाज़ें उस सन्नाटे को चीर रही थीं। ऐसे में भी सभी लोग नींद के आगोश में बेसुध सो रहे थे। अगर कोई जाग रहा था तो वह शीला थी। उसे चाहकर भी नींद नहीं आ रही थी। पास में ही रवि सो रहे थे। शीला को रह कर रवि पर गुस्सा आ रहा था। वह जा रही थी, मगर वे चादर तान कर सो रहे थे। रवि के साथ शीला की शादी के पंद्रह साल गुजर गए थे। वह एक बेटे और एक बेटी की मां बन चुकी थी। शादी के शुरुआती दिन भी क्या दिन थे। वे सर्द रातों में एक ही रजाई में एक दूसरे से चिपक कर सोते थे। न किसी का डर था, न कोई कहने वाला। सच, उस समय तो नौजवान दिलों में खिंचाव हुआ करता था। शीला ने तब रवि के बारे में सुना था कि जब वे कुंवारे थे तब आधी आधी रात तक दोस्तों के साथ गपशप किया करते थे। तब रवि की मां हर रोज दरवाजा खोलकर डांटते हुए कहती थी, रोज रोज देर से आकर सोने भी नहीं देता, अब शादी कर ले, फिर तेरी घरवाली ही दरवाजा खोलेगी। रवि जवाब देने के बजाय हंस कर मां को चिढ़ाया करते थे। जैसे ही रवि के साथ शीला की शादी हुई, दोस्तों से दोस्ती टूट गई। जैसे ही रात होती, रवि चले आते उस के पास और उसके शरीर के गुलाम बन जाते। भंवरे की तरह उस पर टूट पड़ते। उन दिनों वह भी तो फूल थी, मगर शादी के साल भर बाद जब बेटा हो गया तब खिंचाव कम जरूर पड़ गया। धीरे धीरे शरीर का ये खिंचाव खत्म तो नहीं हुआ, मगर मन में एक अजीब सा डर समाया रहता था कि कहीं पास सोए बच्चे जाग न जाएं। बच्चे जब बड़े हो गए तब वे अपनी दादी के पास सोने लगे। अब भी बच्चे दादी के पास ही सो रहे हैं, फिर भी रवि का शीला के प्रति वह खिंचाव नहीं रहा जो पहले हुआ करता था। माना कि रवि उम्र के ढलते पायदान पर है, लेकिन आदमी की उम्र जब चालीस साल की हो जाती है तो वह बूढ़ा तो नहीं कहलाता है। बिस्तर पर पड़े पड़े शीला सोच रही थी, इस रात में हम दोनों के बीच में कोई भी तो नहीं है, फिर भी इन की तरफ से हलचल क्यों नहीं होती है। मैं बिस्तर पर लेटी लेटी छटपटा रही हूँ, मगर ये जनाब तो मेरी इच्छा को समझ ही नहीं पा रहे हैं। उन दिनों जब मेरी इच्छा नहीं होती थी तब ये जबरदस्ती किया करते थे। आज तो हम पति पत्नी के बीच कोई दीवार नहीं है, फिर भी क्यों नहीं पास आते हैं। शीला ने सुन ही नहीं रखा है, बल्कि ऐसे भी तमाम उदाहरण देखे हैं कि जिस आदमी से औरत की ख्वाहिश पूरी नहीं होती है तब वो औरत दूसरे मर्द के ऊपर डोरे डालती है और अपने खूबसूरत अंगों से उन्हें पिघला देती है। फिर रवि के भीतर का मर्द क्यों मर गया है, मगर शीला भी उनके पास जाने की हिम्मत क्यों नहीं कर पा रही है। वह क्यों उनकी चादर में घुस नहीं जाती है। उनके बीच ऐसा कौन सा पर्दा है जिसके पार वह नहीं जा सकती है। तभी शीला ने कुछ ठाना और वह रवि की चादर में जबरदस्ती घुस गई। थोड़ी देर में उसे गर्माहट जरूर आ गई, मगर रवि अभी भी बेफिक्र होकर सो रहे थे।
वे इतनी गहरी नींद में हैं कि कोई चिंता ही नहीं। शीला ने धीरे से रवि को हिलाया। अधकचरी नींद में रवि बोले, शीला प्लीज सोने दो, मुझे नींद नहीं आ रही है। शीला शिकायत करते हुए बोली, मुझे तो सोने दो, तुम सोने की कोशिश करो, नींद आ जाएगी तुम्हें। रवि नींद में ही बड़बड़ाते हुए बोले और करवट बदल कर फिर सो गए। शीला ने उन्हें जगाने की कोशिश की, मगर वे नहीं जागे। फिर शीला गुस्से में अपनी चादर में आकर लेट गई, मगर नींद उसकी आंखों से कोसों दूर जा चुकी थी। सुबह जब सूरज ऊपर चढ़ चुका था, तब तक शीला सोकर नहीं उठी थी। उसकी सास भी घबरा गईं। सबसे ज्यादा घबराए रवि। माँ रवि के पास आकर बोली, देख रवि, बहू अभी तक सोकर नहीं उठी, कहीं उसकी तबीयत तो खराब नहीं हो गई। रवि बेडरूम की तरफ लपके, देखा कि शीला बेसुध सो रही थी। वे उसे झकझोरते हुए बोले, शीला उठो, सोने दो न, क्यों परेशान करते हो। शीला नींद में ही बड़बड़ाए। रवि को गुस्सा आ गया और उन्होंने पानी का एक गिलास भरकर उसके मुंह पर डाल दिया। शीला घबराते हुए उठी और गुस्से से बोली, सोने क्यों नहीं दिया मुझे? रात भर नींद नहीं आई, सुबह होते ही नींद आई और आपने उठा दिया, देखो कितनी सुबह हो गई। रवि चिल्लाकर बोले। तब आंखें मसल कर उठते हुए शीला बोली, खुद तो ऐसे सोते हो कि रात को उठाया तो भी न उठे और मुझे उठा दिया। इतना कहकर वह बाथरूम में घुस गई। यह एक रात की बात नहीं थी, तकरीबन हर रात की बात थी। मगर रवि में पहले जैसा खिंचाव क्यों नहीं रहा, या उससे उनका मन भर गया। ऐसा सुना भी है कि जिस मर्द का अपनी औरत से मन भर जाता है, फिर उसका खिंचाव दूसरी तरफ हो जाता है। कहीं रवि भी नहीं, उनके रवि ऐसे नहीं है। सुना है कि मोहल्ले के ही जमुना प्रसाद की पत्नी माधुरी का चक्कर उनके ही पड़ोसी अरुण के साथ चल रहा है। ये बात पूरे मोहल्ले में फैल चुकी थी। जमुना प्रसाद को भी पता थी, मगर वे चुप रहा करते थे। रात का सन्नाटा पसर चुका था। रवि और शीला बिस्तर में थे। उन्होंने चादर ओढ़ रखी थी। रवि बोले, आज मुझे थोड़ी ठंड सी लग रही है, मगर इस ठंड में भी आप तो घोड़े बेचकर सोते रहते हो। मैं कितनी बार आपको जगाती हूँ, फिर भी कहाँ जागते हो। ऐसे में कोई चोर भी घुस जाए तो पता नहीं चले। इतनी गहरी नींद क्यों आती है आपको? अब बुढ़ापा आ रहा है शीला, बुढ़ापा आ रहा है या मुझसे अब आपका मन भर गया है?
कैसी बात करती हो? ठीक कहती हूँ, आजकल आपको न जाने क्या हो गया। ये कहते हुए शीला की आंखों में वासना दिख रही थी। रवि जवाब न देकर शीला का मुंह ताकते रहे। शीला बोली, ऐसे क्या देख रहे हो? कभी देखा नहीं है क्या? अरे जब से शादी हुई है तब से देख रहा हूँ, मगर आज मेरी शीला कुछ अलग ही दिख रही है। शरारत करते हुए रवि बोले, कैसी दिख रही हूँ? मैं तो वैसी ही हूँ जैसी तुम ब्याह कर लाए थे। कहकर शीला ने ब्लाउज के बटन खोल दिए। हाँ, आप अब वैसे नहीं रहे जैसे पहले थे। क्यों भला मुझ में बदलाव कैसे आ गया? अचरज से रवि बोले, मेरा इशारा अब भी नहीं समझ रहे हो? कहीं ऐसा ना हो कि मैं भी जमुना प्रसाद की पत्नी माधुरी बन जाऊं। अरे शीला, जमुना प्रसाद तो ढीले हैं, मगर मैं नहीं हूं। कहकर रवि ने शीला को अपनी बाहों में भरकर उसके कई चुंबन ले लिए।